एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11 Master। तो अभी हम बात करने वाले हैं आज के मुकाबले की जो होने वाला है लखनऊ और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बीच में। फोर्टी थर्ड मुकाबला है टूर्नामेंट का। अभी तक टूर्नामेंट बहुत ज़्यादा बढ़िया गया। कल के दोनों मुकाबले बहुत ज़्यादा बढ़िया थे, क्लोज मुकाबले थे और दोनों के दोनों मुकाबले बहुत ही बढ़िया तरीके से टीम्स ने जीते हैं। अब अगर आप देखो साढ़े सात बजे इंडियन टाइमिंग के हिसाब से आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। लखनऊ में आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। बैटिंग की अगर आप बात करो और इस pitch report की बात करो तो भैया नौ मुकाबले खेले गए हैं, उसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम पाँच मुकाबले और पहले बॉलिंग करने वाली टीम चार मुकाबले जीती है। ऑन एन एवरेज इस पिच के ऊपर डेढ़ सौ रन बनते हुए आपको दिखेंगे। एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी बन जाए ना अगर इस पिच के ऊपर तो भैया चेज नहीं कर पाएगी सामने वाली टीम, ऐसी सी पिच चाहिए। क्यों? क्योंकि पिछला मुकाबला जो इस पिच के ऊपर हुआ था भैया बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग हुआ था। वेदर रिपोर्ट की अगर आप बात करो तो यहाँ पर चालीस डिग्री चालीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आपको देखने को मिलेगा, सात परसेंट ह्यूमिडिटी और पचास परसेंट चांसेस हैं रेन के। तो उस वजह से ना हो सकता है कि स्कोरिंग रेट में भी आपको थोड़ा सा एडवांटेज देखने को मिले, थोड़ी सी आपको पिच फास्ट देखने को मिले, बस इतना ध्यान रखना। पिछला मुकाबला जो इस पिच के ऊपर हुआ था वो वैसे साढ़े तीन बजे हुआ था। नौ मुकाबले खेले गए हैं, पाँच यहाँ पर पहले बैटिंग करने वाली टीम, चार यहाँ पर चेस करते हुए डेढ़ सौ यहाँ पर ऑन एन एवरेज स्कोर बनता है और एक सौ छब्बीस रन है सेकंड इनिंग का। जैसे मैंने आपको बताया पिछला मुकाबला बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग था, एक सौ पैंतीस रन, और गुजरात ने वो मुकाबला भैया डिफेंड कर लिया, एक सौ पैंतीस रन डिफेंड कर लिया, एक सौ अट्ठाईस ही बना दिया एल एस जी को। और पर वही मैं आपको बता रहा हूँ कि ये मुकाबला साढ़े तीन बजे वाला मुकाबला था, मतलब दोपहर का मुकाबला था, तो स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प देखने को मिली है। छः स्पिनर्स को विकेट गई और पाँच यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को। पर के एल राहुल, काइली मायर्स और कुणाल पांड्या, सिर्फ और सिर्फ ये तीन प्लेयर चले एल एस जी के लिए। और अगर आप यहाँ पर भी देखोगे तो यहाँ पर हार्दिक पांड्या और रिद्धिमान साहा यही दोनों प्लेयर चले थे और कोई नहीं चला था, तो आपको बैट्समैन उतने से ही रखने हैं। एल एस जी की अगर आप बात करो उससे पिछला मुकाबला पंजाब के खिलाफ था भैया, वहाँ पर पंजाब जीत गई क्योंकि इनने सिर्फ और सिर्फ एक सौ साठ रन करे थे। यहाँ पर अगर आप देखोगे के एल राहुल के 74 रन, काइली मायर्स के 29 रन। काइली मायर्स इस पिच के ऊपर इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। Matthew Short 34 run, Sikandar Raza 57 run, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी, पर वहां पर 10 विकेट फास्ट बॉलर को, 6 विकेट स्पिनर्स को गई थी। एस आर एच और एल एस जी का जो मुकाबला हुआ वहाँ पर ए सिंह ने 31 रन करे थे और उसके बाद अगर आप देखो तो यहाँ पर राहुल त्रिपाठी ने 35 रन करे थे। राहुल त्रिपाठी स्पिनर का बहुत, स्पिन का बहुत बढ़िया प्लेयर है। उसके बाद एल एस जी की अगर आप बात करो वो मुकाबला जीते, वहाँ पर के एल राहुल 35 और कृणाल पांड्या 34 रन, वहाँ पर भी आठ जो विकेट थी वो स्पिनर को गई और चार गई यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को। उससे पिछला जो मतलब सबसे पहला मुकाबला इस पिच के ऊपर हुआ था वो हुआ था एल एस जी और डी सी के बीच में। वहाँ पर ग्यारह विकेट फास्ट बॉलर को गई थी, चार स्पिनर को, क्योंकि डी सी इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाए थे। बट वही है काइली मायर्स और निकोलस पूरन ओपनर आपको दिख रहे हैं कि हर बार ओपनर कुछ ना कुछ कर कर देकर जा रहे हैं और वहाँ पर काइली मायर्स के आपको बीस पच्चीस रन हर एक मुकाबले में देखने को मिल रहे हैं, तो काइली मायर्स आप आराम से पिक कर सकते हो। अब अगर आप हेड टू हेड की बात करो, तीन मुकाबले खेले गए हैं, आरसीबी दो जीती है और यहाँ पर लखनऊ एक जीती है। चौथा मुकाबला हुआ था यहाँ पर अगर आप देखो तो लखनऊ का वो चौथा मुकाबला था, ये वाला मुकाबला जहाँ पर लखनऊ आखिरी बॉल पे दो रन चाहिए थे और दिनेश कार्तिक ने फंबल कर दिया था, इस वजह से दो रन बन गए थे। तो वो ये वाला मुकाबला था, चौथा मुकाबला, वो भी देखकर चलेंगे हम पिछले मुकाबले में कौन कौन से प्लेयर्स ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है और इस पिच के ऊपर लखनऊ के प्लेयर्स ने कितना बढ़िया बढ़िया परफॉर्म करा है। अब अगर आप हेड टू हेड की बात करो, चौथा मुकाबले खेले हैं भैया के राहुल ने सिक्सटी की एवरेज है, इस ग्राउंड के ऊपर फिफ्टी की एवरेज है। पहला मुकाबला इस ग्राउंड के ऊपर भैया बीस रन करे थे, उसके बाद अगर आप देखो उसके बाद अगला मुकाबला जो हुआ वहाँ पर 35 रन, इस टीम के खिलाफ सिर्फ और सिर्फ 18 रन, उससे अगले मुकाबले में इस ग्राउंड के ऊपर चौहत्तर रन करे थे। और अगर आप पिछला मुकाबला देखो इस ग्राउंड के ऊपर 68 रन करे हैं, बहुत बढ़िया फॉर्म में चल रहा है अभी के लिए के राहुल इस ग्राउंड के ऊपर। काइली मायर्स की अगर आप बात करो हेड टू हेड एक मुकाबला जीरो पर आउट हो गया था, आ, इस साल का मुकाबला अभी के लिए इंक्लूड नहीं करा है मैंने, हाँ करा है, वहाँ पर जीरो पर आउट हुआ था। और अगर आप इस ग्राउंड की बात करो चार मुकाबले थर्टी फोर की एवरेज है, रन अगर आप देखो one thirty nine, strike rate one forty seven, दो ओवर भी करवाए हैं, विकेट लेस रहा है। पहला मुकाबला सेवेंटी थ्री रन, दूसरा मुकाबला तेरह रन, तीसरा मुकाबला ट्वेंटी नाइन रन और चौथा मुकाबला 24 रन। तो इस ग्राउंड के ऊपर ये प्लेयर ज़्यादा कुछ नहीं कर पा रहा है, 29 24 ऐसी कुछ पारीज आपको देखने को मिल रही हैं। तो काइली मायर्स अगर आप ड्रॉप करना भी चाहते हो तो वो आप आराम से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हेड टू हेड आयुष बदोनी की अगर आप बात करो तो दो मुकाबले खेले हैं, 43 रन, एवरेज 21 की रही है। इस ग्राउंड के ऊपर चार मुकाबले साढ़े पंद्रह की एवरेज है। पहला मुकाबला अट्ठारह रन, फिर उसके बाद अगर आप देखोगे दूसरे मुकाबले में बैटिंग नहीं आई, तीसरे मुकाबले में पाँच रन और चौथे मुकाबले में इस ग्राउंड के ऊपर आठ रन। इस टीम के खिलाफ एक मुकाबला खेला है, तीस रन की पारी करी थी वहाँ पर, बट अभी के लिए इस ग्राउंड के ऊपर आयुष बदोनी की परफॉर्मेंस भी इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं है। मार्कस स्टोइनिस की अगर आप बात करो दस मुकाबले खेला है, 230 रन कर रखे हैं इस टीम के खिलाफ, 38 की एवरेज है। अभी के लिए फॉर्म बहुत बढ़िया पकड़ लिया है इस प्लेयर ने। इस ग्राउंड के ऊपर चार मुकाबले सैंतीस रन और दो विकेट चटकाई हैं। पहला मुकाबला बारह रन, दूसरा मुकाबला दस रन, तीसरा मुकाबला पंद्रह रन और चौथा मुकाबले में आपको विकेट लाकर देकर गया है। बस चौथा मुकाबला इसका बहुत ज़्यादा बढ़िया गया है, उसके अलावा इतना बढ़िया नहीं गए हैं मुकाबले। अभी के लिए मैंने इसे वाइस कैप्टनसी दे रखी थी, बट अब मैं ड्रॉप कर दूंगा इसे वाइस कैप्टनसी से, वही वाला मैं कुणाल पांड्या को भी वाइस कैप्टनसी देने वाला हूँ। निकोलस पूरन की अगर आप बात करो नौ मुकाबले खेले हैं इस टीम के खिलाफ, पच्चीस की एवरेज है। इस ग्राउंड के ऊपर पांच मुकाबले तेरह की एवरेज। पहला मुकाबला थर्टी सिक्स रन इस ग्राउंड के ऊपर, दूसरा मुकाबला ग्यारह, तीसरा मुकाबला जीरो और चौथा मुकाबला एक रन। अभी के लिए निकोलस पूरन की सिलेक्शन ज़्यादा है क्योंकि कौन सा प्लेयर रखें कुछ समझ नहीं आ रहा है। दिनेश कार्तिक को आप रख सकते हो, उसके stats देखकर हम दिनेश कार्तिक को रख लेंगे। हेड टू हेड की अगर आप बात करो दीपक हुड्डा पंद्रह मुकाबले बारह की एवरेज है। रन अगर आप देखो एक सौ बारह, ओवर एक, दो और विकेट एक। इस ग्राउंड के ऊपर छह मुकाबले खेले हैं, वहाँ पर सात की एवरेज और एक विकेट चटकाई है। दीपक हुड्डा से बॉलिंग नहीं करवाई है। पहला मुकाबला सत्रह रन, दूसरा मुकाबला सात रन, तीसरा मुकाबला दो रन, चौथा मुकाबला दो रन। टीम चेंज कर सकती है दीपक हुड्डा को, पर इसकी जगह आएगा कौन वो एक क्वेश्चन बन जाता है। कुणाल पांड्या की अगर आप बात करो बहुत बढ़िया फॉर्म है और स्पेशली इस ग्राउंड के ऊपर बहुत बढ़िया फॉर्म है। पंद्रह मुकाबले हेड टू हेड खेले हैं भैया, वहाँ पर पंद्रह की एवरेज है और बारह विकेट चटकाई है। इस ग्राउंड के ऊपर पांच मुकाबले तीस की एवरेज है और छह विकेट चटकाई है। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। पहला मुकाबला विकेट नहीं चटकाई क्योंकि बॉलिंग नहीं करवाई, पंद्रह रन। दूसरे मुकाबले में चार ओवर करवाए, तीन विकेट चटकाई। तीसरे मुकाबले में तीन ओवर करवाए, एक विकेट चटकाई, अठारह रन की पारी रही। चौथे मुकाबले में चार ओवर करवाए, दो विकेट चटकाई, तेईस रन की पारी रही। हर एक मुकाबले में इस ग्राउंड के ऊपर आउटस्टैंडिंग परफॉर्म करा है।
आराम से आपको बॉलिंग करवाता हुआ दिख सकता है इस मुकाबले में और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का एक बहुत बढ़िया ऑप्शन रह सकता है। रवि बिश्नोई की अगर आप बात करो, सात मुकाबले छह विकेट चटकाए हैं इस ग्राउंड के ऊपर, चार मुकाबले पाँच विकेट, पहला मुकाबला दो विकेट, दूसरा मुकाबला एक विकेट, तीसरा मुकाबला दो विकेट और चौथा मुकाबला अगर आप देखोगे तो विकेटलेस रहा था चौथे मुकाबले में। बट इस टीम के खिलाफ अगर मैं बात करूँ वहाँ पर भी ये प्लेयर विकेटलेस ही रहा था। उसके बाद अगर आप अमित मिश्रा की बात करो, अट्ठारह मुकाबले खेले हैं हेड टू हेड, सत्रह विकेट चटकाई हैं इस ग्राउंड के ऊपर, दो मुकाबले तीन विकेट, पहला मुकाबला खेला नहीं था, दूसरा मुकाबला दो विकेट, तीसरा मुकाबला अगर आप देखोगे तो वहाँ पर भी ये नहीं खेला है और चौथा मुकाबला यहाँ पर एक विकेट, तो वहाँ पर इस ग्राउंड के ऊपर अमित मिश्रा ठीक ठाक परफॉर्म कर रहा है। अमित मिश्रा या नहीं तो रवि बिश्नोई, दोनों में से कोई एक प्लेयर लेना। मैं रवि बिश्नोई के साथ ही जाऊंगा क्योंकि वो उसे चार ओवर पूरे मिल रहे हैं। अवेश खान की अगर आप बात करो, पाँच ओवर करवाए हैं, दो विकेट चटकाए इस ग्राउंड के ऊपर, तीन ओवर दो विकेट, वो भी पहला ही मुकाबला था जहां पर दो विकेट चटकाई, दूसरा खिलाया नहीं। तीसरे की अगर आप बात करो विकेटलेस और चौथा ही विकेटलेस रहा है। अवेश खान इस ग्राउंड के ऊपर इतना बढ़िया नहीं कर पाया है। नवीन उल हक की अगर आप बात करो, इस ग्राउंड में चार मुकाबले खेले हैं, छह विकेट चटकाई हैं, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। और वो भी वैसे अगर आप देखोगे पिछला मुकाबला जो इस ग्राउंड के ऊपर खेला वहाँ पर एक विकेट चटकाई है। उसके बाद यश ठाकुर की अगर आप बात करो, पिछले मुकाबले में चार विकेट आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रही, बट पहला मुकाबला जब इस ग्राउंड के ऊपर खेला था वहाँ पर एक ही विकेट चटकाई थी, वो ये वाला मुकाबला था। उसके बाद प्रेरक मनकड़ की अगर आप बात करो, मनकड़ इस ग्राउंड के ऊपर एक मुकाबला खेला, ना बैटिंग आई ना बॉलिंग आई है उस, इस ग्राउंड के ऊपर। उसके बाद यदुवीर सिंह अभी के लिए शायद टीम ना इंक्लूड करे इसे। कृष्णप्पा गौतम का एक बहुत बढ़िया ऑप्शन है जो अभी के लिए टीम इंक्लूड नहीं कर रही है। एक मुकाबला वैसे इस टीम ने इस प्लेयर को इस पिच के ऊपर खिलाया था, वहाँ पर पहली बॉल पे आके छक्का मार दिया था, चार ओवर करवाई, इकोनॉमिकल बॉलिंग करवाई थी। हेड टू हेड इस टीम के खिलाफ तीन मुकाबले दो विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर दो मुकाबले एक विकेट चटका रखी है। उसके बाद मार्क वुड की अगर आप बात करो, अभी के लिए ना ये आ, मतलब फिट नहीं है, अगर फिट होता तो पक्का आता। पहला मुकाबला इस ग्राउंड के ऊपर ही भैया इस प्लेयर ने पांच विकेट चटकाई थी, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है। दूसरा मुकाबला जब इस ग्राउंड के ऊपर खेला वहां पर वैसे खेला नहीं था, तीसरा मुकाबला जब इस ग्राउंड के ऊपर खेला तो वहां पर दो विकेट चटकाई थी, बहुत बढ़िया फॉर्म रही है भैया इस ग्राउंड के ऊपर मार्क वुड की, पर अभी के लिए इंजर्ड है। उसके बाद अगर आप रोमारियो शेफर्ड की बात करो, वैसे खेलेगा नहीं है प्लेयर। उसके बाद अगर आप जयदेव उनादकट की बात करो, हेड टू हेड बारह मुकाबले खेला है, दस विकेट चटकाई है इस ग्राउंड के ऊपर, दो मुकाबले खेला है भैया टीम ने और दोनों मुकाबलों में विकेटलेस रहा है। क्विंटन डिकॉक हो सकता है कि टीम इंक्लूड, पर वही वाली बात है, काइली मायर्स अभी के लिए बहुत बढ़िया फॉर्म में है, जब तक वो फॉर्म में रहेगा क्विंटन डिकॉक नहीं आएगा। मनन वोरा की अगर आप बात करो, सात मुकाबले 98 रन इस ग्राउंड के ऊपर, चार मुकाबले 49 की एवरेज के साथ 147 रन, बहुत बढ़िया फॉर्म में चल रहा है। और फिर उसका डैनियल सैम्स की अगर आप बात करो, एक मुकाबला खेला इस टीम के खिलाफ, विकेटलेस रहा था वहाँ पर, और नीचे आपके पास और कोई प्लेयर है नहीं और कोई ऑप्शन है नहीं। अब अगर आप रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की बात करोगे, तीसरा मुकाबला तो जो है हार करा इस टीम के खिलाफ जो इन्होंने खेला था, बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी उस मुकाबले में, बस रन अपने डिफेंड नहीं कर पाए थे। वो भी अगर दिनेश कार्तिक फंबल नहीं करता तो वो शायद रन डिफेंड हो जाते, यानी तो आपको सुपर ओवर देखने को मिलता। विराट कोहली की अगर आप बात करो, तीन मुकाबले खेला है भैया इस टीम के खिलाफ, 28 की एवरेज रही है, एवरेज इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं रही है, पर अपना जब पिछला मुकाबला खेला इस टीम के खिलाफ 61 रन, पिछले मुकाबले में अगर आप देखो 54 रन, अभी के लिए बहुत बढ़िया फॉर्म में। तीन मुकाबले ही फ्लॉप रहा है ये प्लेयर, एक में जीरो, एक में छः और एक में इक्कीस रन। इक्कीस रन को अगर आप फ्लॉप नहीं भी मानते हो तो यहाँ पर छः और जीरो रन, तो ये बहुत ज़्यादा फ्लॉप रहा था यहाँ पर। फाफ डुप्लेसी की अगर आप बात करो, हेड टू हेड तीन मुकाबले 87 की एवरेज है इस टीम के खिलाफ, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस। अगर आप पिछला मुकाबला देखो इस टीम के खिलाफ जब खेला 79 रन की पारी, पिछले मुकाबले में इतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं रहा है।
सत्रह रन पर आउट हो गया था। शहबाज अहमद इस ग्राउंड के ऊपर एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। अभी के लिए ना टीम आ, टीम कुछ कुछ बॉलिंग करवा रही है, जैसे विराट कोहली ने पिछले मुकाबले में एक ओवर दिया इसे, बट आज के मुकाबले में आपको मैक्सवेल और शहबाज अहमद दोनों के दोनों ना एक इंपॉर्टेंट प्लेयर प्लेयर की तरह देखने को मिलेंगे। तो हो सकता है तो आप अपनी ग्रैंड लीग में शहबाज अहमद को पक्का पिक करना। चार मुकाबले इस ग्राउंड के ऊपर खेले हैं, 105 रन कर रखे हैं और पाँच विकेट चटकाई हैं। शहबाज अहमद ऐसे स्पिनिंग ट्रैक में आपको बहुत बढ़िया कर कर देकर जा सकता है। हो सकता है कि टीम इसे दोबारा से बॉलिंग करवाए, जैसे पिछले मुकाबले में एक ओवर दिया था, सोलह रन कर खा लिए थे इसने, बट स्टिल आज के मुकाबले में फिर से मौका दिया जा सकता है। उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल की अगर आप बात करो, तीन मुकाबले खेल रखे हैं भैया इस टीम के खिलाफ, तीस की एवरेज है और एक विकेट चटकाई है। पिछले मुकाबला पाँच रन, बट उससे पिछले मुकाबले में सतहत्तर रन, इस टीम के खिलाफ फिफ्टी नाइन रन कर रखे हैं, तो इसी वजह से मैक्सवेल को ड्रॉप करने का कोई मतलब बनता नहीं है। महिपाल लोमरोर की अगर आप बात करो, लोमरोर भी एक बढ़िया पिक हो सकता है। पिछले मुकाबले में चौंतीस रन की पारी आपको देखने को मिली, बट दो मुकाबले खेले हैं इस टीम के खिलाफ, चौदह रन कर रखे हैं, उसमें से एक मुकाबले में तो भैया बैटिंग भी नहीं आई थी। दिनेश कार्तिक की अगर आप बात करो, हेड टू हेड तीन मुकाबले फिफ्टी वन रन और स्ट्राइक रेट अगर आप देखो वन फिफ्टी नाइन, एक मुकाबला इस ग्राउंड के ऊपर खेला है, वहाँ पर इसकी मतलब ना बैटिंग आई और बॉलिंग तो ये करता ही नहीं। अगर आप देखो तो यहाँ पर एक मुकाबला जो इस टीम के खिलाफ खेला है, एक रन, वही वाली बात है, दिनेश कार्तिक को रखना नहीं रखना आपके ऊपर है। हो सकता है दिनेश कार्तिक की बैटिंग आ जाए, बट मैं फिर भी निकोलस पूरन के साथ जाने की सोच रहा हूँ। अब अगर आप श्रेयस की बात करो, यहाँ पर एक मुकाबला इस टीम के खिलाफ दस रन की पारी रही है, वो भी पिछले साल खेला था, इस साल नहीं। इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले पाँच ओवर करवाए, एक विकेट चटकाई है। क्या बॉलिंग करवाएगा? अभी के लिए शायद नहीं, क्योंकि इनके पास जैसे मैंने आपको बताया ऊपर मैक्सवेल का ऑप्शन रहेगा और ऊपर शहबाज अहमद का ऑप्शन रहेगा जो आपको बॉलिंग करवा कर देकर जा सकते हैं। उसके अलावा वनिंदु हसरंगा बहुत बढ़िया फॉर्म में चल रहा है अभी के लिए, हेड टू हेड दो मुकाबले एक विकेट, इस टीम के खिलाफ मुकाबला खेला नहीं था, बट अगर आप पिछला मुकाबला देखो चार ओवर करवाए दो विकेट चटकाई, बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर गया। डेविड विली की अगर आप बात करो, एक मुकाबला विकेटलेस इस टीम के खिलाफ, और वो भी ये वाला मुकाबला था, चार ओवर करवाए विकेटलेस रहा। फिर उसके बाद विजय कुमार की अगर आप बात करो, यहाँ पर पिछले मुकाबले में दो विकेट आपको लाकर देकर गया, बट रन बहुत ज़्यादा खा लेता है विजय कुमार विशक। फिर उसके बाद मोहम्मद सिराज की अगर आप बात करो, पिछले मुकाबले में एक विकेट, कंसिस्टेंसी से आपको विकेट्स लाकर देकर जा रहा है, एक एक दो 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 विकेट आपको लाकर देकर जा रहा है, मोस्ट प्रोबेबली एक एक ही है। इस टीम के खिलाफ जब खेला था वहां पर इसने तीन विकेट चटकाई थी। उसके बाद अगर आप देखो हर्षल पटेल की अगर हम बात करें, इस ग्राउंड के ऊपर एक मुकाबला खेला, विकेटलेस रहा है इस टीम के खिलाफ, तीन मुकाबले पांच विकेट। पहला मुकाबला इस टीम के खिलाफ जब खेला था दो विकेट चटकाई थी, पिछले मुकाबले में विकेटलेस रहा है अपने पिछला जो इसने खेला मुकाबला। उसके बाद करण शर्मा की अगर आप बात करो, एक्स्ट्रा स्पिनर आज के मुकाबले में खिला सकती है आरसीबी की टीम, बट किसकी जगह खिलाएगी वो एक क्वेश्चन रहेगा। क्या यहाँ पर एक्स्ट्रा बॉलर लेकर जाएगी या फिर वही टीम सेम रहेगी, वो देखने को मिलेगा टॉस के बाद। एक मुकाबला इस टीम के खिलाफ जब खेला था तीन ओवर करवाए थे, एक विकेट चटकाई थी। उसके बाद वेन पार्नल की अगर आप बात करो, इसने भैया तीन विकेट चटकाई थी उस मुकाबले में। उसके बाद माइकल ब्रेसवेल हो सकता है टीम इसे खिला ले, बैटिंग बॉलिंग दोनों करवा सकता है, बट किसकी जगह खिलाएगी वो एक क्वेश्चन हो जाता है कि भैया आप ओवरसीज प्लेयर किस ओवरसीज प्लेयर को ड्रॉप करके खिलाना चाहते हो। उसके बाद अगर आप इस ग्राउंड के ऊपर आकाशदीप की बात करो, चार विकेट चार मुकाबलों में पाँच विकेट चटका रखी हैं, तो इसकी इन स्किल्स को यहाँ पर शायद टीम इंक्लूड कर ले।
उसके बाद अगर आप नीचे आओगे, नीचे और कोई ऑप्शन वैसे है नहीं। सिद्धार्थ कौल ने चार ओवर करवाए हैं, चार मुकाबले खेले हैं इस ग्राउंड के ऊपर, नौ विकेट और ये स्लो बॉलर है, इसी वजह से आपको कॉल जैसे प्लेयर नौ नौ विकेट दिख रहे हैं। अभी यहाँ पर हम टीम डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दो ही प्लेयर्स हैं यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में, यानी तो आप निकोलस पूरन को रखो, यानी तो आप दिनेश कार्तिक को रखो। निकोलस पूरन आपके लिए ज़्यादा सेफ हो जाएगा, इसीलिए मैंने भी अभी के लिए निकोलस पूरन रखा हुआ है। ज़्यादातर प्लेयर्स आपको मतलब जो आपकी स्मॉल लीग में भी जो प्लेयर्स लेकर आएंगे वो निकोलस पूरन को ही लेकर आएंगे। बैटिंग सेक्शन में आपके पास तीन ही प्लेयर्स हैं, तीनों के तीनों ओपनर पिक कर लो। यहाँ पर विराट कोहली, फाफ डुप्लेसी और केएल राहुल, तीनों के तीनों बहुत बढ़िया फॉर्म में। दीपक हुड्डा भी के लिए इतनी ज़्यादा बढ़िया फॉर्म में आपको दिखेगा नहीं। और उसके बाद आयुष बदोनी एक ऐसा प्लेयर है जिसे आप ट्राई कर सकते हो, बट इस पिच के ऊपर भैया सिंगल डिजिट में ही रहा है, तो इस वजह से मैं नहीं ट्राई करूँगा। और इसके अलावा अगर आप देखो महिपाल लोमरोर का एक ऑप्शन रहेगा। लोमरोर ने पिछले मुकाबले में चौंतीस रन की पारी खेली है, बट आप ड्रॉप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको एक रिस्की ऑप्शन जो बताऊंगा उसकी हम बात करेंगे। यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल, मार्कस स्टोइनिस, उसके बाद यहाँ पर हसरंगा आपके पास है, कुणाल पांड्या और यहाँ पर काइली मायर्स। अब एक चीज़ आप यहाँ पर कर सकते हो, अभी के लिए मैंने ना मार्कस स्टोइनिस को वाइस कैप्टनसी दे रखी है, मैं उसे चेंज कर दूंगा, मैं कुणाल पांड्या को दे दूंगा। पर यहाँ पर अगर आप काइली मायर्स को ड्रॉप कर सकते हो तो आप यहाँ पर इसे ड्रॉप करके शहबाज अहमद को पिक कर लेना। क्यों मैं आपको कह रहा हूँ शहबाज अहमद, क्योंकि आज के मुकाबले में बॉलिंग पक्का करवाएगा। कोई एक प्लेयर आपको ड्रॉप करना पड़ेगा, वो आप देख लोगे आपको कौन सा प्लेयर ड्रॉप करना है। आप करने को मार्कस स्टोइनिस भी कर सकते हो, कुणाल पांड्या मत कर देना, बस इतना ध्यान रखना। यहाँ पर मार्कस स्टोइनिस या नहीं तो काइली मायर्स, क्योंकि काइली मायर्स ऊपर आएगा बॉल बैटिंग करने के लिए, हो सकता है स्टार्टिंग के छः ओवर में ही आपको मतलब वही बीस बाईस बॉल्स में आपको तीस चालीस रन कर जाए, तो वो एक इंपैक्टफुल पारी आपको यहाँ से देखने को मिल सकती है काइली मायर्स की तरफ से। नहीं तो अगर आप रिस्क ले सकते हो, या तो काइली मायर्स ड्रॉप कर दो, जैसे या तो मैं आपको कह रहा हूँ मार्कस स्टोइनिस। ऐसे मार्कस स्टोइनिस ने पिछले मुकाबले में इस ग्राउंड के ऊपर दो विकेट चटकाई हैं, स्लो बॉलिंग करवाई थी, इसी वजह से यहाँ पर मैं आपको मार्कस स्टोइनिस को ड्रॉप करने को थोड़ा सा झिझकूंगा कि हाँ मार्कस स्टोइनिस सीधा सीधा हम ड्रॉप कर दें। उसके बाद यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में मोहम्मद सिराज और यहाँ पर रवि बिश्नोई। वैसे पिछले मुकाबले में इस ग्राउंड के ऊपर विकेट नहीं चटका पाया था। हर्षल पटेल को आप पिक कर सकते हो, डेथ में आकर आपको बॉलिंग करवाएगा, हिटिंग लगेगी नहीं इस ग्राउंड के ऊपर इतनी आसानी से, तो हर्षल पटेल आपको विकेट लाकर देकर जा सकता है, और कोई ऑप्शन है नहीं। अमित मिश्रा अगर आप सोच रहे हो कि मैं ट्राई कर लूँ तो अमित मिश्रा बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, बस इतना ध्यान रख लेना। यहाँ पर एक ही ऑप्शन है शहबाज अहमद, और वो गेम चेंजर हो सकता है, वो बहुत बढ़िया आपको परफॉर्म कर कर देकर जा सकता है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर अभी आप बात करोगे तो यहाँ पर वाइस कैप्टनसी मैंने अभी के लिए मार्कस स्टोइनिस को दे रखी है, बट अभी आप ही के सामने चेंज करूँगा मैं इसे, क्योंकि भैया यहाँ पर इस ग्राउंड के ऊपर मार्कस स्टोइनिस ने इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं करा है, तो यहाँ पर अब ये प्रीव्यू बन जाता है कि यहाँ पर मैंने कुणाल पांड्या को वाइस कैप्टनसी दे दी है। काइली मायर्स को ड्रॉप कर कर अगर आप शहबाज अहमद को मतलब किसी की भी जगह आप अगर इंक्लूड कर सकते हो तो वो कर लेना बस। फिर उसके बाद निकोलस पूरन, विराट कोहली यहाँ पर पिक कर रखे हैं, फिर उसके बाद Faf du Plessis, K L Rahul, Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, यहाँ पर वनिंदु हसरंगा को भी आप अपनी ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। उसके बाद कृणाल पांड्या, काइली मायर्स, मोहम्मद सिराज और रवि बिश्नोई, बहुत बढ़िया टीम है। यहाँ पर चेंजेस जो आप कर सकते हो वो मैं आपको बता चुका हूँ। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर।